हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smartengineer पर। मेरा नाम है राधे और मैं आज surveying सब्जेक्ट से related chain and tape survey के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्द से जल्द subscribe कर दीजिए और पास में रहे हुए Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि जिससे हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर फ्रेंड्स आप हमारे इंस्टाग्राम पेज से जुड़ना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे दिया हुआ है, आप इससे जुड़ करके और भी अपडेट पा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। आज का वीडियो में भी हमने एक एग्जाम्पल लिया है, जैसे कि मेरा मेरा प्रीवियस वीडियो गया था उसमें भी मैंने एक न्यूमेरिकल सॉल्व की थी, किस तरह से किया जाता है, किस तरह से लेंथ ऑफ मेजरमेंट लिया जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह एरिया की करेक्शंस की जाती हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो पहले मैं आपको क्लियर कर दूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह के फॉर्मूले को देखा था अपनी प्रीवियस वीडियो में कि यहाँ पर क्या था कि करेक्शंस टू एरिया। जी हाँ, हम एरिया के अंदर किस तरह से करेक्शन करते हैं, किस तरह से लेते हैं, उसको हमने देखा था कि यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जब भी हम सम्स करेंगे आपको ध्यान रखना क्या है कि फ्रेंड्स हम जो भी पार्ट लेंगे वह दो पार्ट में लेंगे, कि हमारा चेनिंग पार्ट अलग रहेगा और जो भी हम मेजरमेंट करते हैं वह पार्ट को हम अलग रखेंगे। जिस तरह से हमारा चेनिंग पार्ट अलग रहेगा तो उसी तरह इसमें हम एरिया पार्ट को अलग करेंगे। तो एरिया पार्ट में हम क्या अलग करेंगे कि जो भी हमारा कैपिटल ए डैश रहेगा उसे हम लेंगे measurement area of the ground, और जो हमारा कैपिटल ए रहेगा उसे हम लेंगे true area of the ground यानी एक्चुअल एरिया। तो इसका फॉर्मूला क्या क्रिएट हो जाएगा फ्रेंड्स कि A is equal to A dash into bracket में हो जाएगा capital L dash upon L का होल स्क्वायर। जी हाँ फ्रेंड्स, हम इसी फॉर्मूले की मदद से आज के न्यूमेरिकल यानी आज के सम्स को हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सम को हम पहले समझ लें कि क्या कहता है। जी हाँ, हमारे यहाँ पर यह सम्स दिया है। यह सम्स को मैं आपको पहले समझा दूँ क्या कहता है सम हमारा, कि the plan of plot was the prepared by the taking measurement with the thirty metre chain. जी हाँ, यहाँ पर क्या कहता है कि यहाँ पर मैं आपको एक और रूल बता दूं, जैसे कि मैंने कल आपको हिंट दिया था कि हम कोई भी सम्स करते हैं तो उसका हम पहले गिवन डेटा लिख लेते हैं। तो इसका भी फ्रेंड्स अगर आपको जो भी मेजरमेंट मिलता है उसके नीचे आप अंडरलाइन करते हुए चलिए कि जिससे आपको पता चले कि हमारा क्या क्या मेजरमेंट करने वाले या फिर क्या क्या वैल्यू हमारी दी है जो हम सम्स के अंदर पुटअप करके यानी फॉर्मूले के अंदर पुटअप करके आंसर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर पहला ही आ रहा है हमारा क्या कि the plan of plot was the prepared by the taking measurement with a thirty metre chain. तो यहाँ पर थर्टी मीटर चेन हमने दिया ही है, थर्टी मीटर की चेन यहाँ पर बताइए तो उसको हम ले लेते हैं। इसके बाद the area of plot on plan is three hundred centimetre square. तो यहाँ पर एक और मिला, क्या है हमारा प्लॉट ऑफ प्लान, किसके ऊपर है, प्लॉट ऑफ प्लान है, प्लान बना रहे हैं उसका हमने ले रखा है थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। और इफ आर एफ, जी हाँ आर एफ यानी जो मैंने अपने स्केल में मैंने बात किया था रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, उसको कहते हैं हम आर एफ। और ये हमारा कितना दिया है, वन सेंटीमीटर अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर। जी हाँ, वन सेंटीमीटर अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर। तो यह कुछ इस तरह से है। और इसके बाद क्या कहता है, and the chain used for the measurement was the zero point two metre too short.
कितना शॉर्ट है, 0.2 मीटर। जी हाँ फ्रेंड्स, इसे याद रखिएगा। और calculate the true area of plot, हमें क्या कैलकुलेट करना है, ट्रू एरिया ऑफ प्लॉट, यानी हमारा ए। तो फ्रेंड्स इसकी गिवन डेटा को लिख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स एक काम करता हूँ, पहले मैं इस सम्स को एक ड्राइंग के माध्यम से समझा देता हूँ। यहाँ पर कहना क्या चाहता है आपको कि हमारा जो भी सम्स है यह कह रहा है कि हमने 30 मीटर की यहाँ पर चेन का यूज़ किया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमने चेन लिया है, जो मतलब चेन हम फेंक रहे हैं, वह चेन हमारा 30 मीटर का है। जी हाँ, वो हमारा 30 मीटर का चेन हो गया। और इसके बाद क्या कह रहा है कि जो भी हम प्लान पेज के ऊपर बना रहे हैं, मतलब जो ऐसा हम ड्राइंग सीट ले रहे हैं, उस प्लान के ऊपर हम 300 सेंटीमीटर स्क्वायर का प्लान बना रहे हैं। जी हाँ, और इसके बाद क्या कह रहा है कि इसका आर एफ, जी हाँ, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, यह कितना है, 1 सेंटीमीटर अपॉन 100 सेंटीमीटर। जी हाँ, कुछ इस तरह से लिया है। तो फ्रेंड्स इसे अगर हमें सॉल्व करना है तो पहले इतना पता लगाना पड़ेगा कि हमारे ग्राउंड के ऊपर उस वैल्यू कितनी होगी, मतलब जो हमारे यहाँ पर 300 सेंटीमीटर जो हमारे पेपर के ऊपर है वो हमारा एक्चुअल ग्राउंड के ऊपर कितना होगा। तो फ्रेंड्स पहले इसके आर एफ को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसके पहले सम्स के हम स्टार्टअप करते हैं गिवन डेटा लिख करके। जी हाँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमारा आएगा पहला गिवन डेटा। जी हाँ, गिवन डेटा, गिवन डेटा हम पहले लिख लेंगे। हमको क्या मिला यहाँ पर, चेन यानी L, true length of chain जो है हमारा 30 मीटर। और इसके बाद हमारा यहाँ पर क्या आ रहा है, area of plot on plan. जी हाँ, कितना है, 300 सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहाँ पर हमें आर एफ दे रखा है, आर एफ हमारा कितना है, 1 सेंटीमीटर अपॉन 100 सेंटीमीटर। जी हाँ, और इसके बाद यहाँ पर क्या कह रहा है कि the chain used for measurement was the 0.2 metre short, to short है मतलब छोटा है। तो फ्रेंड्स इसमें हमारा क्या निकलेगा, करेक्शन ऑफ चेन यानी L dash is equal to, यहाँ पर हमने चेन कितना ले रखा 30 मीटर का, तो 30 मीटर यहाँ पर माइनस करेंगे कितना, 0.2 मीटर। तो फ्रेंड्स हमारा जो भी करेक्शन ऑफ चेनिंग हो जाएगा उसको हम कैल्सी के मदद से निकाल सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको कैल्सी के मदद से निकाल के बताता हूँ। यहाँ पर हमारा 30 मीटर माइनस 0.2 कितना हो गया, 29.8 मीटर। जी हाँ, ये हमारा क्या हुआ, एल डैश यानी करेक्शन ऑफ चेन, ये निकल गया। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपने आर एफ को पहले सॉल्व कर लेते हैं। आर एफ वाला रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जो हमको दे रखा है, तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर ले लेते हैं।
आर एफ हमारा कितना है, वन सेंटीमीटर यहाँ पर upon hundred centimetre, one centimetre upon hundred centimetre. तो फ्रेंड्स यहाँ पर one centimetre upon hundred centimetre है, तो मैं यहाँ पर ऐसा लिख सकता हूँ hundred centimetre is equal to one metre, तो one centimetre upon one metre, तो इसका आर एफ यानी कितना हो जाएगा, चूँकि इसलिए यहाँ पर one centimetre is equal to one metre, ये हमारा आर एफ ऐसा हम कह सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब हम जो भी हम प्लान लेंगे वन सेंटीमीटर पे तो वह हमारा वन मीटर के बराबर होगा। तो फ्रेंड्स अब हमें क्या काम करना है कि इसका जो भी हमारा एक्चुअल ग्राउंड पर डिस्टेंस होगा वह कितना होगा वो निकाल लेते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो क्या निकालेंगे, area of plot on the G R ground. जी हाँ, ये हम अब ग्राउंड के ऊपर कितना आएगा उसे निकाल लेते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो भी सेंटीमीटर रहेगा हमारा कितना आया था, सॉरी हमारा जितना भी स्क्वायर रहेगा उसका हम इंटू करेंगे किसके साथ, जो भी हमारा यहाँ पर दिया है लेंथ, यानी जिसका हम यूज़ कर रहे हैं measurement one centimetre is equal to one metre है। मतलब किस तरह से कि मतलब मैं यहाँ पर आपको समझाया ही था स्केल चैप्टर में कि हमारा यहाँ पर क्या कह रहा है कि three centimetre, three hundred centimetre हमारा किसके ऊपर है, प्लान यानी पेपर पे हम जब बना रहे हैं तब, और इसका स्केल कितना है one centimetre is equal to one metre. मतलब जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पेपर पर एक सेंटीमीटर का लाइन लूँ तो मेरा यहाँ ग्राउंड के ऊपर कितना होगा, हंड्रेड सेंटीमीटर। जी हाँ, किस तरह से कि मतलब मेरा यहाँ पर जो भी one centimetre is equal to one metre ले रखा है तो वन मीटर की लाइन रहेगी और मेरा one centimetre is equal to one metre है तो वन इंटू वन करूँगा तो मेरा क्या आएगा, वन ही आएगा। अगर मेरा यहाँ पर मैंने स्केल टू सेंटीमीटर ले रखा होता, one centimetre is equal to two metre, तो मैं वन इंटू टू करता तो कितना आता मेरा टू। तो कुछ इस तरह से वेरिएशंस आते रहते हैं, मतलब इस तरह से हम इसको सोल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स अब आगे देखते हैं, यहाँ पर हमारा कितना है टोटल एरिया, तो यहाँ पर हमारा थ्री हंड्रेड इंटू यहाँ पर लेंगे वन मीटर इंटू वन मीटर, क्यों लेंगे क्योंकि हमारा यहाँ पर स्क्वायर है तो एल इंटू एल आएगा। तो फ्रेंड्स इसका कितना हो जाएगा यहाँ पर, तो थ्री हंड्रेड मीटर स्क्वायर। जी हाँ, यह हमें क्या मिल गया हमारा ए डैश। जी हाँ फ्रेंड्स, ये हमारा ए डैश मिल गया। अब हमें क्या निकालना था फॉर्मूले की मदद से, ए, यानी हमारा क्या निकालना है, ट्रू एरिया ऑफ प्लॉट। तो फ्रेंड्स इसके लिए हम फॉर्मूला यहाँ पर पुटअप करेंगे, A is equal to capital A dash into bracket में capital L dash upon L का होल स्क्वायर। तो फ्रेंड्स अब इसके बाद हम इसमें हमारा क्या मिला यहाँ पर ए डैश, ए डैश मिल चुका है, हमारे पास कैपिटल एल डैश भी है और यहाँ पर हमारे पास कैपिटल एल है, और इसको पुटअप करके हम आसानी से ए को निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा ए डैश क्या है यहाँ पर थ्री हंड्रेड इंटू ब्रैकेट में अब हमारा आएगा एल डैश यानी ट्वेंटी नाइन पॉइंट एट अपॉन हमारा क्या है चैन यानी एल थ्री थर्टी का होल स्क्वायर। अब इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे कैल्सी की मदद से पहले इन दोनों को डिवाइड कर लेंगे, इसके बाद इनका स्क्वायर कर देंगे और इनका स्क्वायर के साथ इसका इंटू कर देंगे। तो कुछ इस तरह से आइए मैं दिखाता हूँ आपको। 29.8 डिवाइड बाई 30, तो फ्रेंड्स ऐसा है 0.99, अब इसका कर देंगे हम स्क्वायर, ये आ गया हमारा 0.9867 और इसका कर देंगे इंटू 300। तो फ्रेंड्स ये आ गया हमारा ए यानी एरिया, टोटल एरिया हमारा कितना हो जाएगा two two hundred ninety six point zero one metre का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर एरिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम सोल्व करके कोई भी एग्जाम्पल का एरिया का जो भी हमारा एग्जाम्पल रहेगा उसे हम आसानी पूर्वक सोल्व करके निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स ज़्यादा क्या कुछ वेरिएशंस आएंगे कि मान लीजिए हमारा यहाँ पर यल दे रखा है, यल दे रखा और एरिया बताया हुआ है और यहाँ पर यल डैश ना दिया हो, उसकी जगह पर क्या दिया हो, सीधा एरिया ही दे दिया हो, टोटल एरिया, तो हम इसकी जगह पर इसको पुटअप करके और इसको आसानी पूर्वक निकाल सकते हैं। ऐसे ही कुछ वेरिएशंस आते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं आता है। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से आपको यह एग्जाम्पल आसानी पूर्वक समझ में आई होगी। अगर आपको एग्जाम्पल ज़्यादा पसंद आता हो, आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया हो, तो आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और इस वीडियो को बहुत शेयर कीजिए। और आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए thank you so much for watching my video.